Welcome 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 shilpi ji, आपको बहुत बहुत स्वागत है ज्ञान भारत में। और हम सब बहुत
Thank you.
बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं आज के सेशन का। Over to you.
Thank you. आप सभी को मेरा नमन। और सेशन को शुरू करने से पहले मैं पत्री सर को नमन करना चाहूँगी कि उनकी वजह से मैं इतने अच्छे अच्छे मास्टर्स की जर्नी को पढ़ रही हूँ और अपने जीवन में उसको अनुभव कर रही हूँ। दोस्तों, इससे पहले भी मैं sri m की ऑटोबायोग्राफी को शेयर कर चुकी हूँ, वो आप सबको बहुत पसंद आई थी। इसी तरीके से मैं एक और आपके लिए sri m की जर्नी लेकर के आई हूँ, जो कि उनकी बुक का सेकंड पार्ट है। उम्मीद करती हूँ कि ये पार्ट भी आपको उतना ही पसंद आएगा। इस बुक को शुरू करने से पहले मैं कुछ चीज़ें यहाँ बताना चाहूँगी कि ये बुक उन लोगों को बहुत सरप्राइजिंग लग सकती है जो अभी अभी स्पिरिचुअलिटी में नए आए हैं या फिर जो पहली बार इस सेशन को अटेंड कर रहे हैं, क्योंकि इसमें वो ज्ञान दिया हुआ है, वो प्रैक्टिकल उनका एक्सपीरियंस है उनका, जो गीता में हमें कृष्ण ने बताया है एक सोल के बारे में, वो हम पढ़ते और सुनते आ रहे हैं, लेकिन उसको अनुभव किया है sri m ने और उन्होंने वो अनुभव इस बुक में शेयर किया हुआ है। और ये बुक वो काफी टाइम की बात लिख रहे हैं और बुक को लिखते वक्त वो ये भी कह रहे हैं कि मैं ये बुक लिख तो रहा हूँ, लेकिन पता नहीं कि इस बुक को लोग किस मनोस्थिति से सुनेंगे और समझेंगे, पर फिर भी वो बहुत हिम्मत करके अपने एक्सपीरियंसेस को इसमें लिख रहे हैं। इसमें ये पता चलता है कि एक सोल जो है उसका कोई जेंडर नहीं होता है, वो मेल और फीमेल दोनों में से किसी भी बॉडी में एक्सपीरियंस लेने के लिए बर्थ ले सकती है। और sri m की ऐसी पास्ट लाइफ रह चुकी है जिसमें वो पहले किसी लाइफ में एक एज अ मेल उन्होंने एक्सपीरियंस किया, किसी और लाइफ में उन्होंने एज अ फीमेल बन करके उन्होंने एक्सपीरियंस लिया। तो वो सारी उनकी जो पास्ट लाइफ थी उनमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो उन्होंने यहाँ पे शेयर की हुई हैं। तो उससे पहले, वहां पहुंचने से पहले हम जानेंगे कि एक मास्टर की जर्नी कैसी होती है, मतलब उसकी लाइफ कैसी होती है, बचपन से उनके साथ क्या-क्या हुआ, वो हम उनकी पहली बुक में जान चुके हैं। सेकंड बुक में भी उन्होंने कुछ अपने बचपन के और अपने बाबा जी के साथ के एक्सपीरियंस इस बुक में भी शेयर किए हैं। तो इस बुक की शुरुआत होती है महेश्वरनाथ बाबा जी के फोटो सेशन से, तो हम यहीं से शुरुआत करते हैं। तो sri m बताते हैं कि जो महेश्वरनाथ बाबा जी हैं उनको अपना फोटो क्लिक कराना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। और इस बात को ना sri m उनको बोलते थे कि बाबा जी मुझे तो पेंटिंग करना आता है, स्केचिंग करना आता है, मैं तो आपका फोटो बना करके रहूंगा।
अब इसमें ये स्टोरी है कि बाबा जी के ना चाहने के बावजूद भी sri m वो फोटो किस तरीके से बना पाए और इसमें उनकी क्या स्टोरी रहती है। और इसमें बाबा जी ने ये टेक्निक्स भी बताई हुई है कि जो योगीज होते हैं वो कैसे अपने आप को फोटो क्लिक करने से आ, मतलब रोक लेते हैं। अगर कोई नहीं चाहता उनकी फोटो क्लिक करना तो वो नहीं क्लिक होगी, वो फोटो में आएंगे ही नहीं। और जो योगीज होते हैं वो किस तरीके से गायब हो जाते हैं, किस तरीके से अपनी बॉडी को रिक्रिएट कर लेते हैं और फिर से अणुओं में और एनर्जी में विलीन हो जाते हैं और फिर दोबारा अपने आप को भौतिक शरीर में किस तरीके से वापस लेके आते हैं। तो ये सारी चीजें जो है ना बाबा जी ने sri m को इसमें एक्सप्लेन की हुई हैं। तो उसका छोटा सा एक पार्ट मैं आपको बताना चाहूंगी। तो वो बताते हैं sri m कि वो बाबा जी के साथ जब अरुंधति गुफा में रहा करते थे, ये जो किस्सा है तब का है। तो वो नदी के किनारे, गंगा नदी के किनारे sri m और महेश्वरनाथ बाबा जी एक साथ बैठे हुए थे और वो लोग बहुत सारे स्पिरिचुअल टॉपिक्स पे डिस्कशन करते थे, वेदांत, उपनिषद, इन सब बहुत गूढ़ जो विषय होते हैं उनके बारे में वो आपस में बहुत एक दोस्त के जैसे वार्तालाप किया करते थे। बहुत सारे sri m क्वेश्चंस करते थे जो उनके दिमाग में आते थे, लेकिन बाबा जी बहुत शांति से, बहुत प्यार से उनके सारे क्वेश्चंस का आंसर दिया करते थे। तो ऐसे ही वो एक दिन डिस्कशन में चल रहे थे। अब sri m उनको पूछते हैं बाबा जी को कि बाबा जी आपका फोटो सेशन, मतलब मैं आपका फोटो लेना चाहता हूँ। बाबा जी उनको स्ट्रिक्टली मना कर देते हैं कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे। फिर उसके बाद में sri m यहाँ तक मानते नहीं है क्योंकि उनको विश्वास नहीं होता है कि बाबा जी को क्या-क्या चीजें पता चल जाती हैं। और वो ये बोलते हैं कि एक महापुरुष, इतना उन्नत योगी जो इतनी सारी शक्तियों के साथ इस शरीर में क्या कर रहा है, क्या मानव शरीर में भी ये सारी चीजें पॉसिबल है? लेकिन ये बहुत चमत्कारी उनको लगता था। और एक दिन क्या होता है, sri m अपना वो जो बाबा जी के साथ डिस्कशन होने के बाद में निकल जाते हैं फोटोग्राफर को ढूंढने के लिए। अब वो फोटोग्राफर को एक ढूंढ लेते हैं और उसको बोलते हैं कि मुझे ना मेरे गुरु की फोटो क्लिक करनी है और तुमको बहुत चुपचाप से फोटो क्लिक करनी होगी उनकी, क्योंकि उनको फोटोज क्लिक कराना बिल्कुल ही पसंद नहीं है। तो वो फोटोग्राफर बहुत एक्साइटेड हो जाता है कि अरे फिर तो बहुत मजा आने वाला है, ऐसे गुरु हैं जिनको पसंद नहीं है और फिर तो मैं जरूर उनकी फोटो क्लिक करके रहूंगा। और इस तरीके से sri m जो है ना बहुत निश्चिंत हो जाते हैं कि अब तो ठीक है, अब कल जो है फोटो क्लिक होने ही वाली है बाबा जी की। अब इसके बाद में वो चले जाते हैं। अब दूसरा दिन शुरू होता है। अब उनको ये भी डर लगा होता है कि बाबा जी को कहीं किसी तरीके से पता ना चल जाए, कहीं ऐसा ना हो कि वो आज का प्लान ही कैंसिल कर दें और कहीं और जाने के लिए तैयार हो जाएं।
लेकिन ऐसा नहीं होता है। बाबा जी जो है ना उन, उनको स्पेशली बोलते हैं कि चलना नहीं है क्या तुम्हारी फेवरेट जगह पे, चलो आज भी गंगा किनारे चलते हैं। तो sri m बड़े खुश हो जाते हैं कि चलो, मतलब बाबा जी को शक नहीं हुआ है। अब वो जाते हैं वहां पे, अब वो गंगा किनारे बैठे होते हैं। अब वो जैसे कि फोटोग्राफर को बोल के आए होते हैं कि हम तुम्हें गंगा किनारे बैठे होंगे, बहुत ही डीप टॉपिक पर डिस्कशन कर रहे होंगे या मेडिटेशन कर रहे होंगे, तुम एज ए टूरिस्ट आना, फोटो क्लिक करके निकल जाना। अब एक घंटा हो जाता है, शाम के पांच बज जाते हैं, छह बज जाते हैं, sri m बड़े टेंशन में आ जाते हैं कि जो फोटोग्राफर मैंने बोला था वो आया क्यों नहीं है। अब उनका तो बढ़ता जाता है, उनकी तो बीपी हाई हो जाती है कि भाई क्यों नहीं आया, क्यों नहीं आया। तो उन्हें बाबा जी बोलते हैं मधु तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा फोटोग्राफर नहीं आएगा। अब तो वो इतना शॉक्ड हो जाते हैं, इतना रोते हैं बाबा जी के सामने कि बाबा जी मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, आ, मैं ये कैसे भूल गया कि कोई भी चीज जो मेरे दिमाग में आती है वो उससे पहले आपको पता चल जाती है, ये तो मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी। वो बहुत रो रहे होते हैं। तो बोलते कि नहीं आ, कोई बात नहीं मधु, इतनी भी कोई बड़ी गलती नहीं हुई है तुमसे। और वो बहुत उदास हो जाते हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना था, आपने मना किया था फिर भी मैंने ऐसा किया। अब वो बहुत डीप मतलब एक सैडनेस की फीलिंग में चले जाते हैं और रिवर को, बहती हुई नदी को, गंगा जी को देख रहे होते हैं। और शाम का समय होता है, रिवर भी बहुत सुंदर सी, उस वक्त जो उन्होंने वर्णन किया है ना नेचर का, वो अद्भुत है। मतलब इतना प्यारा उन्होंने डिस्क्राइब किया है नेचर को कि अगर आप बुक रीड कर रहे हो तो आप सीधे कनेक्ट हो जाओगे कि वो मोमेंट आपके साथ हो रहे हैं और आप साथ साथ उनके इस चीज को महसूस कर रहे हो, एक जर्नी आपकी भी साथ में चल रही है। फिर बा, बाबा जी उनको बोलते हैं मधु तो मेरी तरफ देखो, तो वो रो रहे होते हैं, बोलते हैं मेरी तरफ तुम देखो। अब वो बाबा जी की तरफ जैसी निगाह करके देखते हैं, वो तो एकदम शॉक्ड हो जाते हैं, उनकी तो चीख निकलने वाली होती है, क्योंकि वहां पे बाबा जी की शेडो होती है, बाबा जी होते ही नहीं है, और वो भूरी कलर की एक शेडो होती है, उस शेडो में से बाबा जी की आवाज आ रही होती है। अब वो एकदम डर जाते हैं, बोलते हैं नहीं बाबा जी आप कहाँ हो, कहाँ हो, ये आवाज कहाँ से आ रही है। बोलते तुम परेशान मत हो, मैं बस तुम्हें ये बताना चाह रहा हूँ ऐसा प्रैक्टिकली कि किस तरीके से मैं अपने आप को फोटो क्लिक कराने से रोक सकता हूँ, मतलब मैं नहीं चाहूंगा तो मेरी इमेज फोटो पे नहीं आएगी। तो वो उनको एक्सप्लेन करते हैं कि जो फोटो क्लिक होती है वो होती किस तरीके से है, यानी कि जब जो रोशनी है उसकी किरणें हैं जब वो किसी वस्तु पर पड़ती है तो उसकी इमेज जो है वो हमारे आईज के लेंस पर पड़ती है, तब वो चीज हमें दिखाई देती है। ठीक यही चीज कैमरे के साथ भी होती है कि जब कोई लाइट कैमरे की जो मतलब लाइट है ना, जब कैमरे के लेंस पर पड़ती है टकरा करके, तो उसकी जो इमेज होती है वो कैमरे की जो फिल्म होती है उस पर बनती है। तो बाबा जी यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि जो किरणें होती है, रोशनी होती है ना, उसको इमेज बनाने से रोक रहे हैं, और उस इमेज को बनने से ऐसे रोक रहे हैं क्योंकि वो जो लाइट पड़ रही है वो अपने अंदर उसको एब्जॉर्व कर ले रहे हैं।
बोले ये हर कोई नहीं कर सकता है, उन्नत योगी ही कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो रोशनी आ रही थी पहले श्री जो बाबा जी की बॉडी के ऊपर, उन्होंने उसको एब्जॉर्व कर लिया, जिसकी वजह से बाबा जी उनको दिखाई नहीं दे रहे थे। अब वो बाबा जी से बोलते हैं, बाबा जी मैं समझ गया, अब आप मुझे बाद में एक्सप्लेन करना, पहले आप जैसे हो, जैसे मैं आपको देखता आ रहा हूँ, आप बिल्कुल ठीक वैसे ही मेरे सामने आ जाइए, मुझे बहुत टेंशन हो रही है और डर लग रहा है। तो बाबा जी बोलते हैं ठीक है। तो बाबा जी अपने उसी फॉर्म में आ जाते हैं उनके सामने और sri m राहत की सांस लेते हैं और बोलते हैं बाबा जी अब बस आप दोबारा ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि मैं बहुत डर गया था। तो बाबा जी से फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं sri m कि बाबा जी ये जो योगीज हैं, ये जो गायब हो जाते हैं या एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं अपने शरीर के साथ ही, लेकिन वो बहुत मिनटों में सेकंड्स में पहुंच जाते हैं, वो इसी तरीके से करते हैं क्या? तो बाबा जी ने उनको समझाया कि ये भी तरीका होता है, इसके अलावा और भी तरीके होते हैं और बहुत अलग तरीके भी होते हैं जो सिर्फ बहुत उन्नत योगी से ऐसा कर सकते हैं। तो वो उनको वो भी एक्सप्लेन करते हैं, वो उनको बताते हैं कि जब हम जो महान योगी होते हैं वो जब ऐसा करते हैं तो वो किस तरीके से करते हैं, वो अपने शरीर के एक एक अणु को, एक एक कण को ऊर्जा में विघटित कर देते हैं और जब वो ऊर्जा में विघटित कर देते हैं तो वो गायब हो जाते हैं। और उनके पास ये पावर, ये टेक्निक होती है, ये वैज्ञानिक पद्धतियां हैं कि जब वो चाहें तो अपने उस ऊर्जा के जो बिखरी हुई ऊर्जा है उसको कणों को फिर दोबारा संगठित कर लेते हैं। इस तरीके से जो योगीज हैं वो गायब हो जाते हैं और कहीं भी प्रकट हो जाते हैं। और वो इस चीज को साइंटिफिक वे में भी एक्सप्लेन करते हैं कि जो साइंस है वो अभी तक ये पता नहीं लगा पा रही है कि जो इस यूनिवर्स का मेन सोर्स है वो क्या है, वो एक अणु है या एक ऊर्जा है। क्योंकि जब भी वो देखते हैं इस चीज को तो कभी-कभी उनको बहुत छोटे-छोटे अणु कंपन पैदा करते हुए दिखते हैं और जब वो उस ऊर्जा को देखते हैं तो उनको उस ऊर्जा में जो कण हैं अणु के वो कम, वो उनको बनते हुए दिखते हैं। तो वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि एक्चुअल में जो ये पूरा ब्रह्मांड है उसका सोर्स क्या है। पर जो बहुत उन्नत और महान योगीज हैं वो ऐसा बताते हैं कि जो चेतना है वो ही इसका मूल मूल तत्व है, यानी उसी से ही सब कुछ क्रिएट हुआ है और चेतना ही है जो अणु को और ऊर्जा को मतलब उसको कन्वर्ट करती है उसको इस काम को करने में। इस तरीके से उनको ये समझ में आ जाता है कि भाई बाबा जी की तो फोटो खींचना बहुत मुश्किल है। ठीक है, अब ये तो डिस्कशन उनका यहीं खत्म होता है। अब उसके बाद में जैसे ही बाबा जी जाते हैं, अब sri m उस फोटोग्राफर को ढूंढने निकल जाते हैं कि वो फोटोग्राफर कहाँ है। अब वो फोटोग्राफर को ढूंढ लेते हैं। अब वो उसको नेक्स्ट डे जाकर के पूछते हैं कि तुम कल आए क्यों नहीं थे? वो फोटोग्राफर बताता है कि मैं तो बस पकड़ करके ऋषिकेश आ ही रहा था, लेकिन जब मैं पहली बस में बैठा तो उसका बस का टायर पंचर हो गया था। तो मैंने कहा चलो कोई इत्तेफाक हो सकता है, फिर मैं दूसरी बस में लेता हूँ। फिर दूसरी बस में मैं जाता हूँ तो पता चलता है उसका गियर जो है उसमें कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, तो बस वहीं रुक जाती है। बहुत हिम्मत करके फिर मैं तीसरा ट्राई करता हूँ तो वो एक टैक्सी लेते हैं। तो बोलते हैं मैं टैक्सी में बैठता हूँ, थोड़ी देर टैक्स, थोड़ी दूर टैक्सी आगे चलती है तो उस टैक्सी का भी टायर पंचर हो जाता है। अब तुम इसे क्या कहोगे, ये इत्तेफाक नहीं हो सकता। तुमने बताया था कि तुम्हारे गुरु नहीं चाहते हैं कि फोटो क्लिक करना, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो दूर बैठे ही मुझे रोक रहे थे यहाँ आने के लिए, उन्होंने मुझे आने ही नहीं दिया, तो मैंने तो दूर से ही आपके गुरु को प्रणाम किया और मैं तो वापस चला गया। पर अगर आप बोलते हो तो मैं एक बार और ट्राई कर लेता हूँ। तो sri m बोलते रहने तो कोई फायदा नहीं है उस चीज का, अब ये बात यहीं आई गई हो जाती है। तो sri m बताते हैं कि बाबा जी के जाने के बाद, जब बाबा जी ने महासमाधि ले ली थी, उसके कुछ सालों के बाद जब sri m को दोबारा मन होता है कि उनका फोटो तो होना चाहिए, क्योंकि वो सबको बताते हैं, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी भी लिखेंगे तो उसमें तो फोटो होना चाहिए, जो लोग भी रीड करेंगे भाई जिनके बारे में बताया जा रहा है वो गुरु दिखते कैसे थे। अब वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं सबको बताने के लिए, तो बोलते हैं ठीक है अब बाबा जी तो है नहीं है, तो उन्होंने जो रोक लगाई थी उसकी वैधता भी खत्म हो चुकी है। अब वो क्या करते हैं, sri m खुद स्केच, स्केचिंग करना शुरू कर देते हैं। उनको पेंटिंग अच्छी आ रही होती है तो वो अपने ड्राइंग रूम में जाते हैं और उसको बाबा जी का स्केच बनाते हैं एक। अब बाबा जी का स्केच बना के वो बिल्कुल निश्चिंत हो जाते हैं कि हाँ भाई चलो बाबा जी की फोटो बन के तैयार है, इसका मतलब बाबा जी चाहते हैं इसलिए बन गई है। अब वो इसको अपने घर के बाहर सुखाने के लिए धूप में रख देते हैं और देखते हैं बिल्कुल ठीक है, बादल खुले हुए हैं, धूप निकली हुई है अच्छी, तो वो सोचते हैं लो एक घंटे का ब्रेक ले लेता हूँ मैं। और वो अपना लंच करते हैं और दोपहर के टाइम रेस्ट करने के लिए लेट जाते हैं। और उसके बाद ही उनकी आंख लग जाती है और उनकी आंख खुलती है बादलों की गड़गड़ाहट के साथ। और जबकि ऐसा मई का महीना होता है, बोलते हैं उस महीने में कभी वहां बारिश नहीं होती है, और वो एकदम उन्हें याद आता है अरे बाबा जी की फोटो तो मैंने बाहर रखी हुई सुखाने के लिए। वो एकदम भागते हैं और देखते हैं बहुत तेज बारिश होती है, उस बारिश में पूरा कागज गल जाता है और बाबा जी की धुंधली सी स्केच रह जाती है। अब वो सोच फिर बोलते कि इसका मतलब है बाबा जी ने अभी तक अपनी रोक हटाई नहीं है। फिर ये, ये यहाँ खत्म होने के बाद में वो कुछ टाइम के लिए फिर दोबारा भूल जाते हैं। बट जब बुक प्रिंट हो रही होती है, वो autobiography of Sri m, तब वो बोलते हैं कि नहीं बुक छपने से पहले बाबा जी का फोटो तो जरूर होना चाहिए उसमें। फिर एक बार वो और ट्राई करते हैं, बोलते हैं कि अब की बार तो मैं करके ही रहूंगा, और उनको बाबा जी का एक एक लाइन याद आती है जो बाबा जी को बड़ी प्यारी होती है ईसा मसीह की, कि नियम इंसानों के लिए बने हैं, इंसान नियम के लिए नहीं बने। तो वो इस चीज को ध्यान में रख करके फिर से ट्राई करते हैं और अब की बार वो स्केच करने के बाद में अपने स्कूल, जो कि उनका स्कूल होता है, उसमें जाते हैं और एक ड्राइंग टीचर को बोलते हैं कि इसको कंप्यूटर पे सेव कर लो। अब वो आश्वस्त हो जाते हैं भी कंप्यूटर में सेव हो गई है, जो भी एडिटिंग करनी है वो भी हो चुकी है, उसका प्रिंट आउट निकाल के ले आते हैं। वो प्रिंट आउट बार बार खोल के चेक कर रहे होते हैं कि बाबा जी गायब तो नहीं हो गए, तो कहीं ऐसा तो नहीं बाबा जी इसमें से भी गायब हो जाएं। अब वो बार बार ओपन कर रहे थे, ठीक है, निश्चिंत हो जाते हैं। अब जब वो फोटो जब बुक में छप जाती है तब वो बिल्कुल रिलैक्स हो जाते हैं, इसका मतलब बाबा जी ने रोक अपनी हटा दी है, अब ये बुक में प्रिंट हो गई है। तो इस तरीके से बाबा जी का ये जो फोटो सेशन था बहुत अद्भुत सा, ये तो बहुत लेंदी है लेकिन मैं आपको बहुत शॉर्ट करके बता रही हूँ। जब आप इसको पढ़ेंगे तो आप बहुत एंजॉय करेंगे। इस तरीके से बाबा जी का फोटो सेशन का ये कंप्लीट होता है। और इसके बाद ही sri m ने अपनी कुछ पास्ट लाइफ को इसमें share kiya हुआ है। आ, उनका एक पास्ट लाइफ उन्होंने बताया जो कि बहुत पुराना है, पांच हजार साल पहले का है, जो कि कृष्ण के टाइम का है। श्री कृष्ण के टाइम पे उन्होंने बर्थ लिया था एज अ फीमेल और उनसे उनकी मीटिंग हुई थी, उसके बारे में उन्होंने इसमें बताया हुआ है। वो बताते हैं कि जब श्री कृष्ण जन्म ले चुके थे उस टाइम पर उन्होंने इंद्रप्रस्थ, जिसको आज दिल्ली बोला जाता है, वहां यमुना नदी की सीमा पर उन्होंने एक ऋषि के यहाँ पे जन्म लिया था। माता पिता उनके दोनों ही ऋषि थे। तो इंदुमती लड़की के नाम से उन्होंने बर्थ लिया था। और वो बताते हैं कि उनकी जो माता है उनका, उनका जो डेथ है वो उनके बर्थ के टाइम पे ही हो गया था। तो वो एक ऋषि की पुत्री थी, तो इसीलिए उनका लालन पालन भी ऋषियों के साथ ही हुआ था। वो ऋषियों की जो कॉटेज होती कुटिया, उसमें रहा करते थे। एक बहुत ही प्यारे से जंगल में उनका घर था, कॉटेज था, जहाँ बिल्कुल नेचर के पास में था। बहुत सारे वहाँ सुंदर सुंदर वन थे, काफी अच्छा उन्होंने उसका वर्णन किया हुआ है। और उस जगह पे वो बचपन से ही जो ऋषि हैं, उनकी पत्नियां हैं, उनकी देखरेख में बड़े हुए थे। और वो बताते हैं कि उनको जो विद्याएं हैं, योगिक प्रैक्टिस हैं, इसके साथ साथ उनको बहुत सारी जो आर्ट्स होती हैं, जैसे कि हॉर्स राइडिंग वगैरह होती है, अस्त्र शस्त्र होते हैं, उनका भी उनको पूरा ज्ञान दिया हुआ था। जब वो सोलह साल की होती है इंदुमती, और वो एक बॉय के जैसा ग्रो होती है, होती वो फीमेल है लेकिन वो सारी उनकी क्वालिटीज जो है वो बॉय जैसी होती है, बिल्कुल निडर होती हैं। तो वो बताते हैं कि जब उनके फादर हैं जो ऋषि हैं, वो उनको बोलते हैं कि यहाँ पर गोकुल में विष्णु ने कृष्ण के रूप में अवतार लिया हुआ है और मेरा उनसे मिलने का बहुत मन है और तुम, मैं चाहता हूँ कि तुम उनसे मिलो। और इस तरीके से वो लोग निकल जाते हैं अपने घर से श्री कृष्ण से मिलने के लिए। लेकिन वो सफर बहुत लंबा होता है, तीन चार दिन का होता है और शायद उससे ज्यादा कहीं होता है। वो लोग पैदल यात्रा कर रहे होते हैं। तो रास्ते में उनके जो ऋषि, जो उनके पापा थे, उनकी तबीयत बहुत खराब हो जाती है और वो बोलते हैं कि मैं शायद अब इससे ज्यादा आगे नहीं जा पाऊंगा, तो यहाँ यमुना नदी में ही तुम जो है मुझे लेके चलो। और वो जो इंदुमती थी वो उनको लेकर के जाती है वहां तक। और उनके जो पिता थे वो एक योगी थे, तो वो खेचरी मुद्रा पानी में लगाते हैं और अपनी थर्ड आई से अपने प्राणों को निकल जाने देते हैं, नि, निकाल देते हैं। इस तरीके से वो आ, समाधि में चले जाते हैं। तो जो इंदुमती थी वो बहुत रोती हैं उस वक्त, अकेली होती हैं, किससे कोई हेल्प भी नहीं ले सकती है, लेकिन वो जल्दी से अपने आप को संभालती हैं और कृष्ण को ढूंढने के लिए निकल जाती हैं। जाने से पहले उनके पापा उनको बता के गए थे कि तुम्हें गोकुल में उनका एक शिष्य है, उसके, उसको ढूंढना है और उसके पास में जाना है। तो वो उन्हीं के पास जाती है, उनको ढूंढने लग जाती है। ढूंढते ढूंढते वो जो उनके शिष्य थे, उनके पापा थे, वो उनको मिल जाते हैं। उनकी वाइफ जो है वो भी कृष्ण की भक्त होती है, एक गोपी होती है वो। जैसे कृष्ण लीलाएं किया करते थे, जो गोपियां हुआ करती थी उनमें से एक गोपी वो हुआ करती है। अब वो बताते हैं कि वो बताती है मेरे जो पिता हैं वो उस तरीके से नहीं रहे। तो जो उनके शिष्य थे वो बहुत उदास होते हैं और बोलते हैं कि ठीक है, हमारा कोई बच्चा नहीं है, हम तुमको एज अ डॉटर गोद लेते हैं, अडॉप्ट करते हैं। तो वो उनकी देख रेख करते हैं, आगे की शिक्षा है, उनकी प्रैक्टिसेस हैं, वो सब उनको कराते हैं, वो वहीं रहती हैं। और वो अपनी जो उनकी वाइफ होती है, जो, जो उनके पापा के शिष्य होते हैं, उनकी जो वाइफ होती है, उनको बोलती है कि क्या आपको पता है कि यहाँ पे कृष्ण ने, कृष्ण है यहाँ पे जिन्होंने अवतार लिया हुआ है। तो उनकी जो वाइफ होती है वो बोल देती है कि नाम मत लेना कृष्ण का मेरे, मेरे हस्बैंड के सामने, क्योंकि उनको पता है कि मैं कृष्ण से बहुत प्रेम करती हूँ और सभी गोपियां उनको बहुत प्यार करती हैं। और जब भी कृष्ण बांसुरी बजाते हैं तो हम खुद को रोक नहीं पाते हैं, और जहां से बांसुरी की धुन आ रही होती है हम मोहित हो जाते हैं, सम्मोहित, और हम वहां खींचे चले जाते हैं। और वो बोलती है कि आप भी जाते हो? बोलती है कि हाँ मैं भी जाती हूँ। तो एक रात पूर्णिमा की रात होती है, जो वो गोपी होती है वो तैयार होती है, सजती है, संवरती है, और वो देखती है कि बिना किसी की रोक टोक के और ऐसी नींदों में चल के जा रही है। और वो देख के शॉक्ड हो जाती है। उनका मन करता है कि वो पीछे पीछे जाएं उनके, पर वो खुद को कंट्रोल करती है। वो बोलती है नहीं, मैं एक ऋषि पुत्री हूँ और मैं अपनी इंद्रियों को वश में रखना जानती हूँ, मैं इस तरीके से किसी की धुन से मैं मोहित नहीं हो सकती। तो वो वहीं पे ध्यान लगा के बैठ जाती हैं। अब वो ध्यान में देखती है कि एक सांवली से रंग की आकृति जो है ना, उनके हार्ट, हार्ट चक्रा में, हार्ट सेंटर में डांस कर रही है, और जो धुन है वो वहीं से आ रही थी, उनके अंदर से आ रही है।
वो इस चीज को महसूस करते करते उस ध्यान की अवस्था में बहुत गहरी चली जाती है और इस तरीके से ये वाला जो पॉइंट है वो यही खत्म होता है। फिर वो मिलकर के आती है और बताती है कि ऐसे ऐसे कृष्ण जो है इतनी प्यारी बांसुरी बजाता है, हम लोग रोक नहीं पाते हैं, हम लोग बहुत अच्छे से तैयार होते हैं, उनसे मिलने के लिए जाते हैं। तो इंदुमती बोलती है कि मैं भी उनसे मिलना चाहती हूँ। तो बोलते हैं ठीक है, अब की बार तुम तैयार रहना और अब की बार जब पूर्णमासी आएगी तब मैं तुमको भी लेकर के चलूंगी। तो पूर्णमासी का दिन आता है, वो उनको तैयार करती हैं और जो गोपी होती है उसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, तो उनको तैयार करती हैं, वो अच्छे से गजरा लगाती हैं, सुंदर सुंदर कपड़े पहनाती हैं, बहुत सारे परफ्यूम उनके लगाती हैं। तो अब उसके बाद में जैसे ही म्यूजिक बजना शुरू होता है, वो बिना अपने आप को रोक ही नहीं पाती हैं और निकल जाती हैं। जो उनको तैयार कर रही होती है ना गोपी, वो निकल जाती है, उनका वेट ही नहीं करती है कि भाई जो sri m है चंद्रिका, जो इंदुमती है वो भी साथ में आ रही है। अब क्या होता है कि इंदुमती जो होती है वो वो भी बांसुरी की धुन को फॉलो करते करते एक जगह पे निकल जाती हैं। अब वहां पे उनको कृष्ण मिलते हैं और कृष्ण मिलने के बाद में उन्होंने जो बोला है जिस तरीके से, कृष्ण उनको बहुत चढ़ाते हैं और उनको बोलते हैं और कि तुम तो बहुत अपने आप को संयम में रखना जानती हो, है ना, और तुम मुझसे मिलने के लिए कैसे आ गई, तुम कैसे मुझसे मोहित हो गई हो। तो वो बोलती है कि आ, मैं तो जो है ना रोक नहीं पाई अपने आप को, मतलब पता नहीं कौन सी शक्ति थी जो मुझे खींची चली आई थी और मैं जो इस तरीके से मिलने के लिए आ गई। तो कृष्ण उनको बताते हैं कि तुम्हारा लाइफ का पर्पस क्या है। वो उनको बोलते हैं कि बहुत सालों पहले तुम्हारी कुछ इच्छाएं थी जो अधूरी रह गई थी, वो मुझसे मिलने के बाद में अब इस जन्म में खत्म हो जाएंगी। और अब जो है तुम्हारा जो बर्थ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तुमने एक मकसद से जन्म लिया हुआ है। भविष्य में कुरुक्षेत्र में एक युद्ध लड़ा जाएगा कौरव और पांडवों के बीच में, तुम्हें वहां पे जो पांडव हैं उनकी साइड से युद्ध लड़ना होगा और तुम्हें एक सिपाही की तरह लड़ना होगा। और इससे पहले तुम्हें अपने आप को बहुत तैयार करना होगा। तुम्हें एक और ऋषि का वो एड्रेस बताते हैं, तुम्हें वहां जाना होगा और उनकी देख रेख में तुम्हें अभी बहुत कुछ सीखना है और जब समय आएगा तब मैं तुमको बुला लूंगा और वहां पर तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी और तुम्हारी मृत्यु के टाइम पर मैं तुम्हारे साथ में होऊंगा, जिससे कि तुम्हारी आत्मा जो है उसका आध्यात्मिक विकास जो है और उच्च गति की तरफ चला जाएगा, एक स्टेप और आगे बढ़ जाएगा। और वैसा ही होता है। फिर श्री हम बताते हैं कि कई सालों के बाद मतलब कृष्ण के ऐसे बोलने पर जिस गुरु का उन्होंने एड्रेस बताया होता है ऋषि का, वो वहां चले जाते हैं, कुछ टाइम उनके साथ रहते हैं और ज्यादा अपने आप को अस्त्र शस्त्रों में और ज्यादा तैयार करते हैं और योग की साधना करते हैं। और जब वो दिन आता है कुरुक्षेत्र का, तो बताते हैं कि वो पांडवों की साइड से लड़ी थी और एक सिपाही के रूप में, और अश्वत्थामा जो है उनके बाण से उनके दिल पे बाण लगता है और वो रथ से गिरने वाली होती हैं। तभी कृष्ण वहां आते हैं और उनको संभाल लेते हैं। और कृष्ण की आंखों में देखते हुए जो इंदुमती होती है उस लाइफ बर्थ में, वो अपने प्राणों को त्याग देती है। और इस, ये सब होने से पहले श्री sri m को ये भी बताते हैं कृष्ण कि इसके बाद कई टाइम के बाद तुम बीच में अलग अलग जो ब्रह्मांड है वहां पे भी बर्थ लोगे और फिर कुछ टाइम के बाद, कुछ सालों के बाद तुम यहाँ पृथ्वी पे दोबारा बर्थ लोगे और जब तुम बर्थ लोगे तो तुम एक रेगिस्तान के इलाके में वहां के राजा बनोगे और वहां तुम्हें मेरा ही अवतार मिलेगा और वो तुम्हें आगे का मार्ग दिखाएगा और तुम उसके शिष्य बनोगे। इस तरीके से जो है वो ये बता देते हैं। इससे एक चीज पता चलती है कि हम जो है बार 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 सिर्फ एक पृथ्वी ग्रह पे ही जन्म नहीं लेते हैं। पृथ्वी ग्रह के अलावा ब्रह्मांड में और भी बहुत सारे ऐसे गैलेक्सीज हैं, स्टार्स हैं, बहुत सारे ऐसे प्लैनेट्स हैं जहाँ पे हम बर्थ लेते हैं। और sri m इस बीच में बहुत सारे उन्होंने बर्थ लिए थे और अपने कुछ अनुभव के लिए और कुछ कर्मास के लिए वो दोबारा से अर्थ पे बर्थ लेते हैं। इस तरीके से ये जो उनका कृष्ण के साथ में जो उनकी मीटिंग थी वो कंप्लीट होती है। और इसके बाद में अब जो sri m है वो बताते हैं कि बाबा जी के साथ जो उनके संवाद हुए थे उसमें वो बहुत सारे क्वेश्चंस बाबा जी से पूछते थे कि बाबा जी एस्ट्रल ट्रेवल क्या होता है, एस्ट्रल बॉडी क्या होती है, हम जो सपने देखते हैं वो किस तरीके से देखते हैं, ये सारी चीजें वो बाबा जी से डिस्कस करते हैं। अब जो बाबा जी होते हैं वो एक बार वो लोग कॉन्वर्जेशन कर रहे होते हैं अरुंधति गुफा में बैठे हुए, तो sri m बाबा जी को बोलते हैं, बाबा जी मैंने कई बार अपने आप को रात में उड़ते हुए देखा है सपनों में, इसका मीनिंग क्या होता है, हम किस तरीके से ट्रेवल करते हैं, और मैं ऐसी ऐसी जगहों पे गया हूँ जहां मैं पहले कभी नहीं गया, और उस वक्त मुझे अनुभव बिल्कुल ऐसे ही होता है जैसे मैं सच में जा रहा हूँ। मतलब अगर बिजली के तार भी आते हैं तो मैं झुक करके निकलता हूँ कहीं वो मुझसे टकरा ना जाए, कोई खंबा भी आता है तो बड़ा बच के निकलता हूँ कहीं ये मुझसे टकरा ना जाए, इस तरीके से। और मैं ऐसे लोगों से मिला हूँ जिनसे मैं कभी नहीं मिला। तो ये सारी चीजें क्या है, क्या ये सपने हैं, और ये सपने हमें आते किस तरीके से, हम देखते किस तरीके से हैं। तो बाबा जी उनको ये चीज बताते हैं कि जो हमारे सपने होते हैं वो हमारे अवचेतन मन में दबी हुई कुछ हमारी इच्छाएं होती हैं, ठीक है, वो और हमारी जो सोल है जो एस्ट्रल बॉडी से एक्सपीरियंस लेती है, वो दोनों का मिक्सिंग कॉम्बिनेशन होता है। अब वो श्री हमको ये बताते हैं कि जो हमारा एस्ट्रल बॉडी होता है, जो हमारा सूक्ष्म शरीर होता है, हम उसके थ्रू सपने देखते हैं, उसी के थ्रू हमारी सोल एक्सपीरियंस लेती है। तो बोलते कि ऐसा कैसे हो सकता है, हमारा तो एक ही शरीर दिखाई देता है, इस चीज को हम कैसे मान सकते हैं। तो बाबा जी बताते हैं कि नहीं, हम सबके अंदर एक सूक्ष्म शरीर भी होता है जिसके थ्रू हम सपने देखते हैं। जब हम रात में सो रहे होते हैं तब वो सूक्ष्म शरीर हमारे सोने के बाद निकल जाता है, रिलीज हो जाता है हमारी बॉडी में से, और वो कहीं भी जा सकता है, कहीं भी ट्रेवल कर सकता है। और ये जो है वो रात में सोते वक्त जो सपने दिखाई देते हैं वो यही इसी का रिजल्ट होते हैं। एक्चुअली हमारी एस्ट्रल बॉडी होती है वो इधर उधर घूम रही होती है, एक्सपीरियंस ले रही होती है, जिसको कि हमें नींदों में याद नहीं रहता कब कौन गया कब आया, हमें इतनी अवेयरनेस नहीं होती अपनी बॉडी के लिए, और ये चीजें हो रही होती हैं और इसी को हम अपना सपने बोल दिया करते हैं। और sri m ये बताते हैं, फिर उनको पूछते हैं बाबा जी से कि बाबा जी आप थोड़ा सा और एक चीज को एक्सप्लेन कीजिए कि आखिरकार हमें इतनी अवेयरनेस क्यों नहीं होती है कि जब ऐसा हो रहा होता है तो हम क्यों नहीं याद रख पाते हैं। तो बाबा जी उनको बताते हैं कि मानव के जो मस्तिष्क है उसमें कुछ केंद्र ऐसे हैं, उनमें कुछ ऐसी मशीन्स डिवाइन ने फिट करके भेजी है कि इन अनुभवों को हम याद नहीं रख पाते कि कब हमारी एस्ट्रल बॉडी निकली, कब वो वापस आई, इन चीजों को हम भूल जाते हैं, ये ऑटोमेटिकली ही होता है हमारे साथ में। और जो सूक्ष्म शरीर के बारे में बाबा जी ये बताते हैं कि जो सूक्ष्म शरीर होता है वो इतने महीन तत्वों का बना होता है जिनको कि हम अपनी इन दो आंखों से नहीं देख सकते। वो सिर्फ बहुत उन्नत योगीज ही होते हैं जो इसको देख पाते हैं, बाकी जो हमारी एस्ट्रल बॉडी होती है उसको कोई नहीं देख पाता। और बाबा जी बताते हैं कि जिस जिस तरीके से जो हमारा ये स्थूल शरीर है ये अनुभव लेता है फाइव सेंसेस से, जो हमारे पांच इंद्रियां होती हैं उससे अनुभव लेता है, इसी तरीके से जो हमारी सोल होती है वो एस्ट्रल बॉडी के थ्रू एक्सपीरियंस लेती है। और जो हमारा एस्ट्रल बॉडी होता है उसके जो तत्व होते हैं वो बहुत अलग होते हैं। और बोलते हैं कि जो एस्ट्रल बॉडी होती है वो देख सकती है, सूंघ सकती है, सुन सकती है, पर वो किसी भी चीज को टच नहीं कर सकती। अगर आप किसी अच्छी जगह पे गए हो, आपका मन कर रहा है कि मैं इसको अपने साथ उठा के ले जाऊं, तो वो नहीं कर सकते। और दूसरा, आप कुछ चीज खा नहीं सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, बाकी आप सारी चीजों को महसूस कर सकते हो। और वो किसी भी चीज में, किसी भी, चाहे वॉल हो, चाहे माउंटेन हो, चाहे वाटर हो, कोई भी चीज उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकती, वो हर चीज को क्रॉस करके कहीं भी जा सकती है। और ये जो हमारा एस्ट्रल जो बॉडी होता है, सूक्ष्म शरीर, ये हमारा एक सिल्वर कॉर्ड से हमारी नाभि से जुड़ा हुआ होता है। तो ये तभी कटता है जब किसी पर्सन की फिजिकली डेथ हो जाए, अदरवाइज ये बिल्कुल भी नहीं कटता है, हमेशा सेफ रहता है। रात में हम इसी तरीके से ट्रेवल करते हैं और जो योगीज होते हैं वो इस तरह का ट्रेवल जागृत अवस्था में करते हैं, जैसा कि काफी लोगों को मेडिटेशन में एक्सपीरियंस भी हुआ होगा, अवेयर होते हैं वो कि कब क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उनके साथ में।
अब इसके बाद में बाबा जी उनको ये चीज बताते हैं कि जो योगीज होते हैं वो अपनी एस्ट्रल बॉडी को अपनी नाभि से नहीं निकालते, वो अपने आज्ञा चक्र से निकालते हैं, अपनी थर्ड आई से निकालते हैं। और क्योंकि नाभि से जो निकालते हैं वो हम लोग ट्रेवल करते हैं, लेकिन जो उन्नत योगीज होते हैं वो अपनी मर्जी से जाते हैं, कहाँ मिलना है, किससे मिलना है, कौन से डायमेंशन में जाना है, किससे मैसेज लेना है, कि वो अपनी इच्छा से करते हैं, इसलिए वो अपनी थर्ड आई से अपनी बॉडी को रिलीज करते हैं। और बाबा जी उनसे ये पूछते हैं कि, अ, कि बाबा जी मुझे ये बताइए कि जो लोग बोलते हैं कि भूत प्रेत होते हैं या उन्होंने भूतों को देखा हुआ है, ये क्या चीज होती है? तो बाबा जी उनको बोलते हैं कि भूत प्रेत जैसी कोई चीज नहीं होती है। जब किसी पर्सन की डेथ होती है तो उसकी डेथ के बाद में जो उसका सूक्ष्म शरीर होता है वो बहुत ज्यादा देर तक के लिए वहां नहीं रहता है, वो एक कंफर्टेबल प्लेस पे चला जाता है रेस्ट करने के लिए, जहां रेस्ट करने के बाद वो आगे की यात्रा जो उसकी हो रही है, आगे कहाँ जन्म लेना है, क्या है, उसकी प्लानिंग में वो उसके लिए रेस्ट लेने के लिए चला जाता है। लेकिन जो महान योगीज जो होते हैं वो क्या करते हैं, उनका जो सूक्ष्म शरीर होता है, एस्ट्रल बॉडी होता है, वो डिसॉल्व हो जाता है, वो होता ही नहीं है। वो अपनी बॉडी को जब छोड़ते हैं तो अपना जो कारण शरीर होता है, कॉजल बॉडी, या तो कॉजल बॉडी में शिफ्ट कर लेते हैं या अपने आप को, किसी किसी की तो कॉजल बॉडी भी खत्म हो जाती है, पर कॉजल बॉडी को कुछ योगी सुरक्षित रखते हैं, जिससे कि अगर उनको दोबारा बर्थ लेना हो ह्यूमैनिटी के लिए, कुछ ऐसे मैसेज देने के लिए, कुछ उन्नत कार्य के लिए जो समाज के लिए हो, आध्यात्मिक विकास के लिए हो, तो वो अपने उस कारण शरीर को सुरक्षित रखते हैं। बिकॉज कारण शरीर एक ऐसा शरीर होता है जिसमें आपके पहले बर्थ से लेकर के लास्ट बर्थ तक की सारी इंफॉर्मेशन होती है और कब क्या होने वाला है आपकी लाइफ में आगे, वो भी आपके कारण शरीर में ही स्टोर होता है, तो वो उसको रखते हैं। और बाकी लोगों की जो है वो, अ, रेस्ट के लिए निकल जाती है आगे बर्थ के लिए। तो बाबा जी उनको बताते हैं कि एक हमारा एक इथरिक शरीर और होता है हमारा, जो इथरिक शरीर होता है वो हमारी बॉडी के साथ बिल्कुल चिपका हुआ रहता है, मर्ज रहता है। वो बोलते हैं जब किसी पर्सन की सडन डेथ हो जाती है या एक्सीडेंट में हो जाती है तो उसमें क्या है, बॉडी को एकदम शॉक लगता है, झटका लगता है, जिसकी वजह से उसकी जो इथरिक बॉडी होती है वो एक झटके के साथ बाहर निकलती है, एक एनर्जी होती है वो बाहर निकलती है और वो शेप ले लेती है पूरी बॉडी का। अब वो उसके साथ ही रहती है। और जो कुछ लोग होते हैं जो बहुत फियर में रहते हैं, डरे हुए रहते हैं, हमेशा टेंशन में रहते हैं, उन लोगों को ही ये बॉडीज दिखाई देती है। और या फिर जो स्पिरिचुअली थोड़ा सा अवेक हो चुके होते हैं, इस प्रैक्टिस पे होते हैं, उन लोगों को दिखाई देती है। इसके अलावा ये किसी को दिखाई नहीं देती है। और ये बॉडी तब तक जिंदा रहती है जब थोड़ा टाइम तक के लिए रहती है, जब और ये उन्हीं जगहों पे जाती है जहां उस पर्सन को ज्यादा लगाव होता है, अटैचमेंट होता है, उसी जगह पे ट्रेवल करती रहती है। और एक टाइम के बाद ये ईश्वर का रूल है, नियम है कि उसको डिसॉल्व होना ही होना है। लेकिन जो कुछ तांत्रिक होते हैं, जो तंत्र की प्रैक्टिस किया करते हैं, वो इस एथरिक बॉडी को जो है वो कंट्रोल कर लेते हैं, उसको रोक मतलब उसको एक कैद कर लेते हैं, उसे कंट्रोल कर लेते हैं और उससे अपने काम करवाते हैं। जैसे किसी को डराना हो, धमकाना हो, कुछ अपने और काम जिस तरह के तंत्र के जो लोग अपनी मंशा को लेके उनके पास में जाते हैं, जो भी काम रहते हैं इस तरीके के, उसके लिए उसको यूज करते हैं। जबकि ये रूल के बिल्कुल खिलाफ है, जो ब्रह्मांड के नियम है उसके बिल्कुल खिलाफ है, लेकिन वो ऐसा करते हैं। तो इस तरह की जो चीजें होती हैं उनको लोग बोल देते हैं कि उन्होंने भूत को देखा है। और बाबा जी ये भी चीज बताते हैं कि एक तरीके से उसको डिसॉल्व हो जाना चाहिए, लेकिन जो तांत्रिक होते हैं वो अपनी प्रैक्टिसेस को डिसॉल्व नहीं होने देते हैं, और ये बहुत ही ज्यादा उनके लिए भी हानिकारक है, क्योंकि जब ऐसे जो तंत्र की प्रैक्टिस करते हैं वो जब जाते हैं इस दुनिया से तो उनकी जो डेथ होती है वो बहुत ही घिनौनी होती है, बहुत डरावनी होती है। और ये भी बाबा जी बोलते हैं कि अगर किसी को कोई इस तरह की एथरिक बॉडी अगर परेशान कर रही होती है तो इस तरह की बॉडीज को जो लोग मंत्रा चैंटिंग करते हैं, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हैं, वो लोग इसको मिनटों में खत्म कर सकते हैं। और जिनका ऑरा बहुत स्ट्रांग होता है, जो ईश्वर में विश्वास करते हैं, ट्रू होते हैं, काइंड नेचर के होते हैं, जिनका ऑरा मजबूत होता है, उनको ये उनके आसपास भी नहीं भटक सकती है। तो भूत प्रेत उन्हीं को ही दिखते हैं जो बहुत ज्यादा फियर में रहते हैं, और एथरिक बॉडी को ही वो ऐसा बोलते हैं, जबकि ऐसा होता नहीं है। अब श्री हम बताते हैं कि एक बार वो ध्यान कर रहे होते हैं अपने ही कॉटेज में, तो बाबा जी ने उनको इतना सब कुछ बता चुका होता है। अब वो बोलते हैं कि जब वो ध्यान कर रहे होते हैं तो उनको ध्यान में बहुत सारे कॉटेज में से ना उनको एस्ट्रल बॉडीज निकलती हुई दिखाई देती है, जो कि ब्लू कलर के तंतु के रूप में होती है, जो उनको दिखाई दे रही होती है। आप सोच सकते हैं कि जिस त-, अब हम सब लोग सो जाते हैं रात में तो कितने सारे लोगों की एस्ट्रल बॉडीज रिलीज होती होंगी, तो वो क्या व्यू होता होगा। तो sri m उस कॉटेज का वर्णन करते हैं कि बहुत सारे नीले कलर के तंतु बहुत सारे ऋषियों की, योगीज की कॉटेज में से बाहर जा रहे होते हैं, निकल रहे होते हैं ट्रेवल के लिए। पर वो समझ जाते हैं कि उनको महेश्वरनाथ बाबा जी ने इस चीज के बारे में बताया हुआ है और ये वही चीज है। और इसमें जो है sri m ने एस्ट्रल ट्रेवल हम कैसे कर सकते हैं उसका, उसकी जो टेक्निक है वो भी उन्होंने बताई हुई है। पूरा उन्होंने स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि किस तरीके से आप एस्ट्रल ट्रेवल कर सकते हैं। और ये भी बताया उन्होंने कि बिल्कुल सेफ है और अगर आप डेली इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो एक दिन आप इजीली ट्रेवल कर पाएंगे। आगे इस बुक में जो है ना sri m ने ये बताया हुआ है, वो बताते हैं कि एलियंस होते हैं या नहीं होते हैं और दूसरे ब्रह्मांड के जो निवासी होते हैं क्या वो अपने अर्थ प्लेनेट पे आते हैं और उनका हमसे संपर्क कितना पुराना है, इन सारी चीजों को sri m ने इसमें बताया हुआ है। इसमें sri m बताते हैं कि जो लोग भी इस चीज में बिलीव नहीं करते हैं, तो वो उनका अपना पर्सपेक्टिव है, वो बिलीव करना चाहे कर सकते हैं, नहीं करना चाहे नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये ट्रू है। sri m बताते हैं कि वो बहुत टाइम से एस्ट्रल ट्रेवल की प्रैक्टिस कर रहे थे। उनको छह महीने हो गए थे प्रैक्टिस करते करते, बाबा जी ने जो सिखाई हुई थी। लेकिन एक दिन अचानक क्या होता है, वो रात में एक इंटेंशन डाल के सोते हैं कि आ, मुझे बाबा जी से मिलना है या बाबा जी इस समय कहाँ होंगे। और जो एस्ट्रल ट्रेवल किस तरीके से कर सकते हैं ये मैं आपको लास्ट डे बताऊंगी, जब इस बुक का लास्ट डे का सेशन होगा। अभी मैं नहीं बता रही हूँ, बाद में बताऊंगी इस चीज को। तो अब क्या होता है ना, sri m बस एक लास्ट इंटेंशन डाल के सोए होते हैं कि मुझे बाबा जी से मिलना है, बाबा जी इस वक्त कहाँ होंगे। और ये बात है उन दिनों की जब वो अपनी कॉटेज में गंगा नदी के किनारे लक्ष्मण झूले के पास में जो उनका कॉटेज था वो वहां रहा करते थे। अब वो एक दिन रात में सो जाते हैं और देखते हैं कि बीच में खुद को उनका बॉडी जो है थोड़ा सा हिलता है, थोड़ा ढुलता है, और वो खुद को देखते हैं कि उनकी बॉडी जो है वो एस्ट्रल बॉडी जो है उनकी फिजिकल बॉडी में से अलग हो चुकी है, और वो खुद को सोता हुआ देखते हैं। और वो ये भी बताते हैं कि जिस तरह से वो खुद को शीशे में देखते हैं, रियल में उनकी बॉडी वैसी नहीं होती, काफी अलग दिख रही होती है। पर जिस तरह का वो इंटेंशन डाल के सोए होते हैं कि उनको तो बाबा जी से मिलना है, अब वो इसी इंटेंशन के साथ में क्या होता है, वो खुद को फील करते हैं कि एक मैग्नेटिक uh, एक एनर्जी है, एक चुंबकीय शक्ति है जिससे वो खींचे चले आ रहे हैं, और वो अपने आप को बहुत एक शक्ति के थ्रू खिंचता हुआ महसूस करते हैं, कोई पावर है जो उनको खींच रही है। और उनकी जो एस्ट्रल बॉडी होती है वो खिंचती हुई चलती आती है, चलती जाती है, और वो खुद को देखते हैं, उनको ऐसा लगता है कि वो हिमालय पर्वतों की ऊंची चोटी पर जा रहे होते हैं। और रास्ते में वो देखते हैं कि मानसरोवर झील जैसा उनको कुछ नजर आता है, तो वो समझ जाते हैं कि वो मानसरोवर झील कैलाश पर्वत की तरफ जा रहे हैं। बहुत सारे जो टूरिस्ट होते हैं वो वहाँ लेट करके पदयात्रा कर रहे होते हैं, उसका चक्कर लगा रहे होते हैं, कुछ लोग खच्चर पे होते हैं, वो सारा व्यू देख रहे होते हैं। लेकिन वो इस चीज को पता रहता है उनको कि मुझे कोई नहीं देख सकता, मैं सबको देख सकता हूँ। अब वो फिर से सोचते हैं कि बाबा जी इस समय कहाँ होंगे। अब वो जैसे ही इस चीज को दोबारा से जैसे ही दिमाग में उनके आता है, फिर तुरंत वो अपने आप को एक पहाड़ी पे एक चट्टान होती है, उस चट्टान की तरफ खुद को जाते हुए देखते हैं। उस चट्टान के बीच में क्रैक हो रहा होता है, दरार हो रही होती है। अब वो sri m जैसे ही उसमें झांकते हैं, वो बोलते हैं, वो फिसलते हुए उस दरार के अंदर चले जाते हैं। अब वो उसके अंदर जाकर के बोलते हैं कि वहां पे एक पर्पल कलर की लाइट से वो जो चट्टान होती है अंदर से वो रो, रोशनी हो रही होती है, उसमें लाइट हो रही होती है। अब वो खुद को बिल्कुल डेप्थ तक लेकर के जाते हैं, वो चट्टान के एंड तक, जो उसका तल होता है वहां तक। अब वो वहां जाके देखते हैं कि वहां पे महेश्वरनाथ बाबा जी एक लामा होते हैं, बुद्धिस्ट लामा, उनके साथ में जो अग्नि होती है, ठीक है, वो अग्नि जला करके वहां पे बैठे हुए होते हैं। अब वो बिल्कुल शॉक्ड हो जाते हैं कि अरे बाबा जी मुझे यहाँ कहाँ मिले हुए हैं, ये कैसी जगह पे बाबा जी मिले हुए हैं। तो वो सीक्रेट प्लेस होता है, जिससे कि बहुत सारे लोग एस्ट्रल ट्रेवल करते हैं। जिस तरीके से मुझे जो समझ में आया मैं आपको बता रही हूँ, जैसे हम सबको एक एक आंखों से देख सकते हैं आराम से किसी कोई जा रहा है आ रहा है, इसी तरीके से एस्ट्रल वर्ल्ड में भी उन लोगों को ये बहुत इजी होता है देखना कि कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन ट्रेवल कर रहा है, वो बहुत आसानी से देख सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों से छुपने के लिए बाबा जी ने ये जगह चूज की थी और वो बोलते हैं कि मेरी मर्जी के बिना कोई मुझसे मिल नहीं सकता, मैंने ही तुमको यहाँ पे बुलाया है क्योंकि तुम्हें कुछ ऐसी रहस्यमयी जगह पे लेकर के जाना है जो तुम्हारे आध्यात्मिक विकास के लिए बहुत जरूरी है और तुम्हें इन सच को पता होना चाहिए। बाबा जी बोलते हैं कि जो एस्ट्रल जो ट्रेवल करते हैं उसका जो नाका होता है, गेट जो होता है उसका, वो मैंने तुम्हारे लिए ओपन कर दिया था, इसलिए तुम मुझे देख पा रहे हो। अब वो बाबा जी को लेट के प्रणाम करते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं, काफी टाइम के बाद बाबा जी से मिले हुए होते हैं। अब वो बाबा जी को तो नमस्ते कर रहे होते हैं और वो जो लामा होते हैं ना उनको भी नमस्ते करते हैं, पर लामा बहुत, जो बुद्धिस्ट लामा होते हैं वो बहुत सरप्राइज टाइप के होते हैं, वो देख रहे होते हैं बाबा जी किससे बातें कर रहे हैं, उनको लगता है बाबा जी हवा से बातें कर रहे हैं। तो वो बोलते क्या ये मुझे देख पा रहे हैं? तो बाबा जी बोलते हैं sri m को कि नहीं, मेरे अलावा तुम्हें कोई और नहीं देख सकता, ये तुम्हें नहीं देख पा रहे हैं। तो sri m उनसे बहुत बचपन ही जैसे सवाल कर रहे होते हैं, तो मतलब बहुत अच्छा भी लगता है कि कितना ओपन है अपने गुरु के साथ, कुछ भी बात कर रहे हैं, उनके गुरु बिल्कुल भी नाराज नहीं होते थे। बोलते बाबा जी तो मैं क्या इनको ही प्रणाम करूं? तो बाबा जी बोलते हैं देख नहीं सकते लेकिन तुमको इनको भी प्रणाम करना चाहिए। तो sri m जो है ना बुद्धिस्ट लामा को भी प्रणाम करते हैं, नमन करते हैं। अब वो उनको बताते हैं कि ऐसे ऐसे sri m को बुलाया हुआ है और हम लोगों को वहां जाना है। और जो बुद्धिस्ट लामा होते हैं वो क्या करते हैं, जो ऐसी गुफाएं होती हैं जो हिमालय में आज भी मौजूद हैं, जिनकी जहाँ पे जो दूसरे ग्रह के जो वासी हैं यहाँ आते हैं, उनके अंतरिक्ष यान आते हैं वहां पे, वो रुकते हैं और बहुत ही उन्नत जो ज्ञान होता है, आध्यात्मिक ज्ञान होता है हमारे विकास के लिए, वो कुछ सेलेक्टेड लोगों को देते हैं। वहां पे उनके कुछ अवशेष हैं, जो सबूत हैं, वो वहां रखे हुए हैं। तो उस प्लेस की वो जो लामा होते हैं वो उन गुफाओं की देखरेख कर रहे करते होते हैं। तो बाबा जी के बोलने पर वो जो है ना समझ जाते हैं कि हाँ ठीक है, यहाँ पे ऐसे ऐसे sri m आए हुए हैं और अब ये लोग जाने वाले हैं। तो बाबा जी भी वहां पे लेट जाते हैं और अपनी एस्ट्रल बॉडी में जो है ना sri m के साथ चल देते हैं। तो sri m बताते हैं कि मैं और बाबा जी जब जा रहे होते हैं तो हम लोग ऐसी ऐसी जगहों से निकल रहे होते हैं जो काफी पुरानी और कुछ मतलब ऐसा लग रहा था कि कोई सभ्यता थी वहां पे जो खंडर हो चुकी है, और हम लोग उसको क्रॉस करते हुए निकलते जाते हैं उन पहाड़ियों पे, और उसके बाद में वो खुद को एक ऐसी जगह पे पाते हैं जो एक पहाड़ी होती है जो खंडरों के पीछे छुपी हुई होती है, दिखती नहीं किसी को भी। अब वो वहां पे जा करके उसमें एंटर करते हैं। अब वो देखते हैं कि वो एक ऐसी पहाड़ी होती है जिसमें से कई सारे रास्ते जा रहे होते हैं अलग अलग जगह पे जाने के लिए। तो वहां पे एंटर होने के बाद देखते हैं वहां पे कि कुछ ऐसे अवशेष रखे हुए होते हैं जिससे पता चलता है कि यहाँ पे जो है ना काफी सारे लोग आए हुए होंगे। अब वो बताते हैं कि जो छत होती है पहाड़ी की, जो चोटी होती है, उसके ऊपर बैंगनी कलर की रोशनी आ रही होती है जो कि बहुत ठंडी होती है, वो सूदिंग एनर्जीज होती हैं। बाबा जी उनको बताते हैं कि ये जो रोशनी है यहाँ पे, ये दूसरे ग्रह के जो प्राणी आए हुए थे उन्होंने जलाई हुई है और इस तकनीक को अभी तक साइंस जो है डेवलप नहीं कर पाया है और ये लाइट ऐसी है कि सौ साल तक अभी ऐसे ही जलती रहेगी और वो अभी भी वहां पे जल रही है। तो sri m को वो बोलते हैं कि यहाँ पे पहले एक टाइम पे सप्त ऋषि आए थे, सात ऋषि आए थे यहाँ पे, जो कि यहाँ पे ज्ञान देने के लिए आए थे बहुत चुनिंदा लोगों को, और उसमें से दो की यहाँ पे डेथ हो गई थी और पांच जो है वो यहाँ यहीं पे रुके हुए थे। उनके जो अंतरिक्ष यान है उनका, उसमें कुछ तकनीकी खराबी आ जाने की वजह से उनको यहाँ रुकना पड़ा था। जो एक मैग्नेटिक फ्लैट, एक फ्लैट प्लेस था जो मैग्नेटिक था, कुछ उस पे यंत्र सा बना हुआ था, वहां पे उनका अंतरिक्ष यान लैंड होता था। वो जगह पे कुछ प्रॉब्लम आ जाने की वजह से वो अपने ग्रह में वापस नहीं जा पा रहे थे। तो जो दो थे वहां पे वो ऐसे थे जो अर्थ को, अर्थ के वातावरण में उनको रहने की आदत नहीं थी, जिसकी वजह से वो लंबे टाइम तक नहीं रह पाते और उनकी डेथ हो जाती है। और बाकी ये जो पांच थे उनको जब उन उन्होंने मदद मांगी अपने दूस, दूसरे अपने ग्रह में, तो उन वहां के जो रहने वाले जो उनके साथी थे वो उनको लेने के लिए आते हैं और जब उनका यान जब तक ठीक नहीं हो जाता है वो वहीं रहते हैं, उनको वो आते हैं उनको लेकर के चले जाते हैं। लेकिन जो दो ऋषि जो जिनकी डेथ हो जाती है वो यहीं पर ही हैं और उनकी बॉडीज को उन्होंने एक लेप लगा करके बहुत सुरक्षित रखा हुआ है, जिससे कि जो भी यहाँ पे आध्यात्मिक विकास के लिए इस तरह के जो भी ट्रू सीकर्स आते हैं उनको दिखाने के लिए कि इस इस तरीके से उनको बताने के लिए कि भाई दूसरे ग्रह से भी लोग यहाँ पे आते हैं, सुरक्षित रखा हुआ है। अब sri m बोलते हैं कि उनको वहां पे कुछ चपटी सी प्लेट्स मिली थी, डिस्क टाइप की मिली हुई थी। वो पूछते हैं कि बाबा जी ये क्या है? तो बाबा जी उनको बताते हैं कि इसमें कुछ कोड्स लिखे हुए हैं जो कि उन, उनके यात्रा के हैं, मतलब अभी तक इन लिपि को पढ़ा नहीं गया है। अगर कोई इसको पढ़ता है तो वो ये पता लगा सकता है कि ये कितने पुराने हैं, कितने टाइम से इनका और हमारा संपर्क है और ये कब कब हमें ज्ञान देने के लिए आए थे। इन सारी चीजों की जानकारी वो सांकेतिक भाषा में लिखी हुई है। और इसके अलावा sri m और, और आगे जाते हैं तो वो देखते हैं कि एक बोल में छोटे छोटे से व्हाइट कलर के क्यूब्स रखे हुए होते हैं। तो sri m बाबा जी से पूछते हैं कि बाबा जी ये क्या है? तो बाबा जी उनको बताते हैं कि ये कुछ ऐसे क्यूब्स हैं जो बहुत ही पौष्टिक पदार्थ के बने हुए हैं, जिनको अगर कोई इसका छोटा सा टुकड़ा भी अगर वो पानी में घोल के पीस पी जाए तो वो हजारों साल तक जीवित रह सकता है। लेकिन बात यह है कि हमारा जो मानव शरीर है उसकी कोशिकाएं इसको पीने के लिए नहीं बनी है। अगर कोई ह्यूमन इसको पीने का ट्राई करता है तो उसके परिणाम बहुत घातक होंगे। उसको कैंसर से भी तेज फैलने वाली जो कोशिकाएं होती हैं वो बढ़ सकती हैं और उसकी बहुत जल्दी डेथ हो सकती है। तो ये नहीं ले सकते हैं हम लोग। और इसके बाद में जो sri m है वो ये बताते हैं कि जो दो जो ऋषि थे उनकी जो बॉडीज थी उनको बाबा जी दिखाते हैं जो कि कांच के बॉक्स में रखी हुई थी। और वो उनका उस, उसका जो वर्णन है वो उस तरीके से करते हैं कि वो करीब दस फीट लंबे थे और उनके जो हेयर थे वो कॉफी कलर के थे, ब्राउन उनके शोल्डर तक आ रहे थे और वो बहुत सुंदर थे और बहुत ही गोल्ड के और हीरे के वो ज्वेलरी पहने हुए थे और उनको देखने से ऐसा पता नहीं चल रहा था कि वो मेल है या फीमेल, क्योंकि उनकी बॉडी पर एक भी बाल नहीं था। तो वो बाबा जी को पूछते हैं कि ये कौन है, मेल है या फीमेल है। तो बाबा जी बताते हैं कि वो अर्धनारीश्वर का ही फॉर्म है, जैसे शिव और पार्वती हैं इसी तरीके से उनके जो बॉडी है उसमें मेल और फीमेल दोनों के प्रजनन अंग हैं। तो वो अर्धनारीश्वर के फॉर्म में ही थे, तो नहीं कह सकते कि वो मेल है या फीमेल है। और इस तरीके से बाबा जी उनको बोलते हैं कि अब तुमने काफी कुछ इस चीज के बारे में जान लिया है और जितना तुम्हें समझना था, तुम्हें जानना था, उतना मैं तुम्हें बता चुका हूँ। अब अब जो है बाबा जी उनको बोलते हैं कि अब तुम जाओ और अपने जो कुटिया है अपनी उसमें जाकर के आराम करो, तुमको यही दिखाने के लिए आज मैंने बुलाया था। तो sri m उनके आदेश पे वापस चले जाते हैं और sri m बताते हैं कि हमारा जो ह्यूमन माइंड है वो अभी भी इस चीज को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि इस तरह की और भी लाइफ्स होती हैं। और वो बताते हैं कि इसके अलावा भी वो बहुत सारे ऐसे ब्रह्मांडों में यात्रा करी है उन्होंने, ऐसे ऐसे लोक में गए हैं जहाँ बहुत अजीबो गरीब सर वाले, हाथ पैर वाले ऐसे बींग्स रहते हैं, उनसे मिले हैं। और एक लोक वो ऐसे भी गए थे जहाँ सब के सब सर्प ही थे, सांप जो फन होता है, फनधारी ही सांपों की पूरी प्रजाति वहां पर रहती है। तो इस तरीके से sri m इसको खत्म करते हैं इस चैप्टर को। और आज के लिए मैं अभी इतना ही बताती हूँ, फिर बाकी का पार्ट मैं नेक्स्ट डे शेयर करती हूँ। Thank you so much ma'am.
Thank you shilpi ji,
Thank you ma'am.
बहुत बहुत ही अच्छा बताया आपने, वेरी इंटरेस्टिंग। तो कोई और कुछ पूछना चाहेगा इसके बारे में कुछ? हाँ राजेश्वरी जी बोलिए।
हेलो मैम, बहुत बहुत अच्छा बोला आपने। इतना मतलब एक बार भी आप बुक भी नहीं देखा, ऐसे ही बोलते जा रहे, इतना ऐसा लगता है कि हमारे आंखों के सामने दिख रहा है, इतना अच्छा बोले आप। फर्स्ट पार्ट मैंने पढ़ा है, मुझे सेकंड पार्ट, अ, मतलब, अ, जानना था कि कैसा है, पर आपसे सुन के बहुत बहुत अच्छा लगा मैम, बहुत अच्छा।
Thank you so much. Thank
Waiting for, uh, tomorrow without seeing the book, बाप रे, बहुत बहुत अच्छा। Thank you, thank you so much.
वो Book ही इतनी इंटरेस्टिंग है कि आपको अपने आप ही फील, मतलब आप फील करते हो उस चीज को साथ में, तो वो याद आराम से हो जाती है।
हाँ, वो मैंने फर्स्ट पार्ट देखा, इतना अच्छा लगा, मतलब, अ, आंखों के सामने दिखता है वो, इतना अच्छा लगा। Thank you, thank you so much.
Thank you, thank you so much.
और कोई कुछ कहना चाहेगा?
Thank you ma'am.
Thank you, thank you, thank you shilpi, wonderful.
Thank you Anita ma'am, thank you. एक चीज मैं आपको बोलना चाहूंगी यहाँ पे कि जो लोग भी अभी नए जुड़े हैं और, या हो सकता है बहुत सारे यूट्यूब पे अभी आज पहली बार ये सेशन को देख रहे हो, उनको भी ऐसा लगता है पहली बुक में कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो शायद मैंने अपने पास से बोली हुई हैं या ऐसा नहीं है, वो बिलीव नहीं कर पाते हैं। तो आप लोग जब इस बुक को रीड करेंगे ना तो आप लोग खुद समझेंगे और काफी सारी चीजें इससे समझ में आती है कि जिस तरह से हम लोगों को बोला जाता है कि, अ, किसी को जज नहीं करना चाहिए और हमारी लाइफ कैसी रहती है। अभी नेक्स्ट पार्ट जो मैं इसका कल जो शेयर करूंगी उसमें आपको ये पता चलेगा कि हमारी जर्नी कितनी लंबी है और जो हमारे गुरु होते हैं वो किसी भी जन्म में हमारा साथ नहीं छोड़ते हैं। अगर हम कभी ऐसा होता भी है कि हम थोड़ा नीचे गिर भी जाते हैं अपने कर्मास की वजह से, तो भी वो किसी को भेज करके हमें फिर से ऊपर उठा देते हैं। और उनका जो उनके गुरु के साथ जो उनका कनेक्शन है वो बहुत सालों से चलता आ रहा है और एक हजार साल की जो जर्नी उन्होंने इसमें शेयर की हुई है उसमें उनको अलग-अलग मास्टर्स मिले थे और किस तरीके से वो ग्रो होते गए, कभी मेल कभी फीमेल, कभी कैसा बर्थ लिया, वो सब मैं आपको कल शेयर, कल का सेशन सुनने के बाद आपको इस चीज को समझ में आएगा कि इतने जो महान जो अभी इस समय sri m हमारे सामने हैं गुरु, उन वो भी लाइफ में किस तरीके से आगे बढ़े हैं, कि, किन चीजों से गुजरते हुए वो यहाँ तक आए हैं। तो इस चीज को हम कल समझते हैं। Thank you.